दोस्तों क्या आप लोग भी बहुत दिनों से अकेडमी में प्रैक्टिस कर रहे हो मेचेस भी खेल रहे हो लेकिन आप सभी को प्लेटफॉर्म नहीं मिल रहा है यानि कि अभी तक आपने डिस्टिक और डिबिजनल लेबल पे भी रिपरजेंट नहीं किया तो फिर स्टेट ल लेबल खेलना तो दूर की बात है लेकिन दोस्तों इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी क्रिकेड अकेडमी के बारे में बताएंगे जहां से अगर आप लोग टैलेंटेड हो तो आप लोग अपने आपको एक अच्छे लेबल पे रिपरजेंट कर पाऊगे क्योंकि दोस्तो इस अकेडमी में खिलाडियों को बहुत ही अच्छा प्लेटफॉर्म दिया जाता है जिया दोस्तों हम बात कर रहे हैं नेक्स्टार उनाइटेड क्रिकेड अकेडमी के बारे में जहां पे आप लोगों को डिस्टिक और स्टेट के ट्रायल देने का मौका मिलता है और आप ट्रायल देकर डिस्टिक और स्टेट लेबल की टीम में भी सिलेक्ट हो सकते हो दोस्तों इस अकेडमी से कई सारे प्लेयर्स अभी स्टेट लेबल और डिस्टिक लेबल पे रिपरजेंट कर रहे हैं दोस्तों अगर आप लोग टेलेंटेड हो और आप लोग बहुत दिनों ट्रोफी भी खेल पाओगे दोस्तो आजकल क्रिकेट में बहुत ही ज़्यादा कंपटीशन है लेकिन अगर आप सभी प्लेयर से बिल्कुल अलग दिखते हैं आपका स्किल सेट अच्छा है आपके अंदर पोटेंशियल दिखेगा तो 100% आपका स्टेट लेबल के लिए सिलेक्शन होगा दोस्तो नेक्स्ट चार उनियुटेट क्रिकेट अकेडमी इन दोर मध्य प्रदेश में लोकेटेड है जहां पे आपका स्कूल की फैसलेटी भी देखने को मिलती है जी हां दोस्तो आप पढ़ाई भी करो और क्रिकेट भी खेलो CVC बोट, ICSC बोट आप लोक किसी भी बोट से यहां पे एडमीशन ले सकते हो एंड आप लोक एश्टेडी करने के साथ साथ अपने क्रिकेट के जर्नी को भी कॉन्टिन्यू रख सकते हो दोस्तो यहां पे आपको gym facility, swimming pool facility, personal ground, hostel यह सारी facilities देखने को मिलती है यहां पे सबी खिलाडियों की practice बारिस के मौसम में भी continue रहती है क्योंकि इस academy में indoor net की facility भी मौझूद है दोस्तो इस academy में admission लेने की age limit आठ से लेकर 20 साल के बीच में है यानि की age से लेकर 20 साल तक के सबी players इस academy में admission ले सकते हैं तो guys अगर आप लोग भी district और state label पे represent करना चाहते हो तो आप लोग इस academy को बेज ही जखो के join कर सकते हो दोस्तो अगर admission के regarding अगर आपके मन में और भी कोई सवाल है तो आप लोग नीचे दिये गए नंबर पे call करके सभी जानकारी ले सकते हो तो दोस्तो चलिए मिलते हैं आप से किसी और वीडियो में किसी और topic के साथ अब तक के लिए जै हिंद